सिड तो है पहली बात कि वो भी बहुत समझदार है, उसने ये बात समझी कि मोनामी ने क्यों छुपाई थी उससे ये बात।
रोज फेस करती रही, मैनेज करती रही और किसी को कुछ पता भी नहीं चलने दिया।
वो तो कह रहा है thank you, और फिर मैं कहती हूँ कि इसके लिए thank you कहने की ज़रूरत नहीं क्योंकि ये तो मेरा काम है, मैं वही कर रही हूँ। तो फिर वो कहता है नहीं उसके लिए नहीं, जो वो सपोर्ट किया तुमने सबके सामने, वापस से मुझे ब्लेम नहीं किया चीज़ों के लिए, उसके लिए thank you. Finally Monami जो है वो कन्फ्रंट करती है सिड से और बाकी जो उसके साथी कैडेट्स हैं कि करण के बारे में इतने दिन तक जो मोनामी ने सच छुपाया था, उसके बाद वो सिड को फेस कर रही है और सबको फेस कर रही है, सबके रिएक्शंस देख रही है। तो वो भी काफ़ी इमोशनल हो जाती है because उसने वो जनरली सिड से कुछ भी नहीं छुपाती और मजबूरी के कारण उसे छुपाना पड़ा, और इतनी बड़ी न्यूज़, जबकि सिड तो ऐसा है मोनामी के साथ कि वो कुछ भी होता है वो उससे सबसे पहले शेयर करके अपना दिल हल्का करती है, और इतनी बड़ी बात उसने अब तक छुपाई हुई थी सिड से। तो अब जब जो वो टूटती है सिड के पास तो फिर वो, वो कहते हैं ना, वो बिखर ही जाती है।
एंड मोनामी बहुत ज़्यादा इमोशनल नज़र आ रही हैं, दूसरी तरफ सिड के गले से लगकर रो रही हैं, उस पर क्या कुछ बोलना चाहेंगे मोनामी? अब किस तरीके से कंट्रोल करने वाली हैं अपने इमोशंस को?
एग्जैक्टली, सिड तो है पहली बात कि वो भी बहुत समझदार है, उसने ये बात समझी कि मोनामी ने क्यों छुपाई थी उससे ये बात कि मिशन था, कॉन्फिडेंशियल चीज़ थी और ये सब जो हम कर रहे थे बदला लेने के लिए कर रहे थे करण की मौत का। तो फाइनली एक रिलीफ है था मोनामी को कि सिड ने समझा और उसे जज नहीं किया। और uh, फिर जब उसे पता चला कि किस दुख से गुजर रही थी मोनामी, तो ही वॉज वेरी सपोर्टिव और उसने बहुत इनकरेज किया, और जो बिखर चुकी थी मोनामी उसको कहीं ना कहीं सहारा भी मिला। Because जो मोनामी वाज लाइक कि वो तड़प रही थी ना किसी को भी शेयर करने की, इतनी बड़ी बात आप छुपा रहे हो, और फाइनली uh, जब आप किसी को बताते हो तो वो जो रिलीफ भी है वो भी है साथ में, और वो पेन भी है और बहुत कुछ है।
and दूसरी तरफ तो मोनामी कितना खुश हैं अपना दर्द दूसरे से बांट कर?
हम, खुश तो अभी हो नहीं सकती पूरी तरह से, क्योंकि होता है कि अगर कोई चला जाता है आपका करीबी तो अब वो वो वापस जब कॉन्स्टेंटली आप उनके वापस आने की दुआ करते रहते हो, मनाते रहते हो कि किसी भी तरह से वो वापस आ जाए, तो वही हो रहा है मोनामी के साथ। तो वो खुश तो नहीं है, बहुत बड़ा गैप छोड़ के गया है करण उसकी ज़िंदगी में।
एंड दूसरी तरफ मोनामी एक कंसर्न दिखाती हुई भी नजर आ रही है बल्ली के प्रति, क्या कुछ कहना चाहेंगे? उनको पट्टी लगाती हुई नजर आ रही है।
और एक तरफ जब सारे कैडेट्स बल्ली के खिलाफ है उसकी सच्चाई जानने के बाद, तो कहीं ना कहीं मोनामी को लगता है जब वो बत्रा सर की बात सुनती है कि ठीक है, कहीं ना कहीं बल्ली इतना नफ़रत जो उसको मिल रहा है उसका भी हकदार नहीं है, क्योंकि उसने अपने तरफ से कोशिश की थी एक तो करण की जान बचाने की, तब जब बॉम्ब ब्लास्ट हो रहे हो रहा था हुआ था, एंड अब अभी जब करण के कातिलों को पकड़ना था तो बल्ली ने बहुत सपोर्ट किया, और जैसे कि बत्रा सर ने कहा उसने सारे बत्रा सर के ऑर्डर्स फॉलो किए and he did his best to redeem himself from जो उसे लग रहा था कि जो पाप उसने किया है। तो
एंड आप एंड आप दोनों के बीच में कुछ बात भी हो रही है उसके बीच में, उसके ऊपर क्या बताना चाहेंगी, क्या क्या डिस्कस कर रहे हैं आप लोग?
अब वो छोटी सी चीज़ है कि वो तो कह रहा है thank you, और फिर मैं कहती हूँ कि इसके लिए thank you कहने की ज़रूरत नहीं क्योंकि ये तो मेरा काम है, मैं वही कर रही हूँ। तो फिर वो कहता है नहीं उसके लिए नहीं, जो वो सपोर्ट किया तुमने सबके सामने, वापस से मुझे ब्लेम नहीं किया चीज़ों के लिए, उसके लिए thank you.
तो क्या मोनामी की भी फीलिंग्स बदलती हुई नजर आ रही हैं बल्ली के लिए अब?
I don't, मन बल्ली के लिए मोनामी की के अंदर कोई फीलिंग है ही नहीं। एज इन पहले नफ़रत थी और अब तो वो ब्लैंक है because उसने बदला ले लिया है करण के मौत का, और परम भैया भी मिल गए, तो now she is somewhere satisfied कि करण ने जो आखिरी प्रॉमिस लिया था मोनामी से वो मोनामी ने पूरा किया, and now she is not concerned about Balli. वो चाहती है कि बल्ली अभी भी चाहती है कि बल्ली उसके आंखों के सामने से दूर हो जाए, because बल्ली को जब जब देखती है तो करण की याद आती है, उसके आखिरी मोमेंट्स की याद आती है कि उसके वजह से ये सारी चीज़ें हुई। तो मोनामी कभी बल्ली को माफ़ तो नहीं कर सकती। Thank you.